ओम श्री गुरुवे नमः। Gyan Geeta के इस मंच पर आपका हार्दिक अभिनंदन। आज का हमारा विषय वस्तु है श्राद्ध पक्ष में पितरों को अर्पित किए जाने वाले जल तर्पण और भोजन पर। प्रायः कुछ लोग यह शंका करते हैं कि श्राद्ध में समर्पित की गई वस्तुएं पितरों को कैसे मिलती हैं। कर्मों की भिन्नता के कारण मरने के बाद गतियां भी भिन्न-भिन्न होती हैं। कोई देवता, कोई पितर, कोई प्रेत, कोई हाथी, कोई चींटी, कोई वृक्ष और कोई तृण बन जाता है। तब मन में यह शंका होती है कि छोटे से पिंड से अलग-अलग योनियों में पितरों को तृप्ति कैसे मिलती है। इस शंका का स्कंद पुराण में बहुत सुंदर समाधान मिलता है। एक बार राजा करंधम ने महायोगी महाकाल से पूछा, मनुष्यों द्वारा पितरों के लिए जो तर्पण या पिंडदान किया जाता है वो जल, पिंड आदि तो यहीं रह जाता है, फिर पितरों के पास वे वस्तुएं कैसे पहुंचती हैं और कैसे पितरों को तृप्ति होती है? तब भगवान महाकाल ने बताया कि विश्व नियंता ने ऐसी व्यवस्था कर रखी है कि श्राद्ध की सामग्री उनके अनुरूप होकर पितरों के पास पहुंच जाती है। इस व्यवस्था के अधिपति हैं अग्निश्वात। पितरों और देवताओं की योनि ऐसी है कि वे दूर से कही हुई बातें सुन लेते हैं, दूर की पूजा ग्रहण कर लेते हैं और दूर से की गई स्तुतियों से ही प्रसन्न हो जाते हैं। वे भूत, भविष्य व वर्तमान सब जानते हैं और सभी जगह पहुंच सकते हैं। पांच तन्मात्राएं और मन, बुद्धि, अहंकार व प्रकृति, इन सभी को मिलाकर नौ तत्वों से उनका शरीर बना होता है और इसके भीतर दसवें तत्व के रूप में साक्षात भगवान पुरुषोत्तम उसमें निवास करते हैं। इसलिए देवता और पितर गंध रस तत्व से ही तृप्त हो जाते हैं, शब्द तत्व से तृप्त रहते हैं और स्पर्श तत्व को ग्रहण करते हैं। पवित्रता से ही वे प्रसन्न होते हैं और वर देते हैं। पितरों का आहार है अन्न जल का सार तत्व। जैसे मनुष्यों का आहार अन्न है, पशुओं का आहार तृण है, वैसे ही पितरों का आहार अन्न का सार तत्व यानी कि गंध और रस है। अतः वे अन्न व जल का सार तत्व ही ग्रहण करते हैं। शेष जो स्थूल वस्तु है वो यहीं रह जाती है। अब मैं आपको बतलाता हूं कि पितरों का आहार किस रूप में पहुंचता है। नाम व गोत्र के उच्चारण के साथ जो अन्न जल आदि पितरों को दिया जाता है उसे विश्वदेव एवं अग्निश्वात यानी कि दिव्य पितर उस हव्य कव्य को पितरों तक पहुंचा देते हैं। यदि पितर देव योनि को प्राप्त हुए हैं तो यहां दिया गया अन्न उन्हें अमृत होकर प्राप्त होता है। यदि गंधर्व बन गए हैं तो उन्हें वहां अन्न भोगों के रूप में प्राप्त होता है। यदि पशु योनि में है तो वो अन्न तृण के रूप में प्राप्त होता है। नाग योनि में वायु रूप से, यक्ष योनि में पान रूप से, राक्षस योनि में आमिष रूप में, दानव योनि में मांस रूप में, प्रेत योनि में रुधिर रूप में और मनुष्य बन जाने पर भोगने योग्य तृप्तिकारक पदार्थों के रूप में प्राप्त होता है। जिस प्रकार एक नन्हा बछड़ा झुंड में अपनी मां को ढूंढ ही लेता है, उसी प्रकार नाम, गोत्र, हृदय की भक्ति एवं देश काल आदि के सहारे दिए गए पदार्थों का मंत्र पितरों के पास पहुंचा देते हैं।
जीव चाहे सैकड़ों योनियों को भी पार क्यों न कर गया हो, तृप्ति तो उसके पास पहुंच ही जाती है। पितृपक्ष के श्राद्ध में आमंत्रित ब्राह्मण हमारे पितरों के प्रतिनिधि रूप होते हैं। एक बार की बात है जब पुष्कर में श्री राम जी अपने पिता दशरथ जी का श्राद्ध कर रहे थे। जब श्री राम ब्राह्मणों को भोजन करा रहे थे तभी माता सीता वृक्ष की ओट में जाकर खड़ी हो गईं। जब ब्राह्मण भोजन करके चले गए तब श्री राम जी ने माता सीता से इसका कारण पूछा। तब माता कहती हैं, स्वामी मैंने जो आश्चर्य देखा उसे आपको बतला रही हूं। आपने जब नाम व गोत्र का उच्चारण कर अपने पिता दादा आदि का आवाहन किया तो वे यहां ब्राह्मणों के शरीर में छाया रूप में सटकर उपस्थित थे। ब्राह्मणों के शरीर में मुझे अपने ससुर और पितृगण आदि दिखाई दिए। फिर भला मैं मर्यादा का उल्लंघन कर वहां कैसे खड़ी रहती, इसलिए मैं वृक्ष की ओट में हो गई। ऐसी मान्यता है कि तुलसी से पिंडार्चन किए जाने पर पितरगण प्रलय पर्यंत तक तृप्त रहते हैं। तुलसी की गंध से प्रसन्न होकर पितृ गरुड़ पर आरूढ़ हो विष्णु लोक चले जाते हैं। पितृ प्रसन्न तो सभी देवता प्रसन्न। श्राद्ध कर्म से बढ़कर कोई भी कल्याणकारी कार्य नहीं है। वंश वृद्धि के लिए पितरों की आराधना सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। आयु पुत्रान यशः स्वर्ग कीर्ति पुष्टिम बलम श्रियम पशुनम सौख्यम धनम धान्यम प्राप्नुयात पितृ पूजनात्। यम स्मृति श्राद्ध प्रकाश। इस श्लोक के अनुसार यमराज का कहना है कि श्राद्ध कर्म के मनुष्य को छह तरह के लाभ प्राप्त होते हैं। श्राद्ध कर्म से मनुष्य की आयु में वृद्धि होती है। पितृगण की कृपा से ही वंश की वृद्धि होती है और संतान एवं पुत्र की प्राप्ति होती है। पितरों के आशीर्वाद स्वरूप ही घर परिवार में धन धान्य एवं समृद्धि की वृद्धि होती है। श्राद्ध कर्म करने से मनुष्य के शरीर में बल एवं पौरुष की वृद्धि होती है और ये कर्म मनुष्य को यश एवं पुष्टि प्रदान करता है। पितरगण के तृप्त होने पर वे अपने संतानों को स्वास्थ्य, बल, श्रेय, धन धान्य, सुख, समृद्धि, स्वर्ग व मोक्ष आदि सभी कुछ प्रदान करते हैं। जो मनुष्य श्रद्धा पूर्वक श्राद्ध कर्म को करते हैं उनके परिवार में किसी भी तरह का कोई क्लेश नहीं रहता, वरन वो समस्त जगत को तृप्त कर देता है। इस तरह से पितृपक्ष में ये 16 दिन पूरी श्रद्धा एवं निष्ठा के साथ अपने पितरों को समर्पित करें। इन 16 दिनों में उनको नियमित जल तर्पण करें, तिथि अनुसार पिंडदान करें, उनके लिए भोजन की थाली निकालें एवं तिथि एवं श्राद्ध के दिन ब्राह्मण को भोजन कराएं और उन्हें यथाशक्ति दान दक्षिणा देकर विदा करें। इस तरह से इन 16 दिनों में आप पितरों के निमित्त प्रकट की गई श्रद्धा, सेवा एवं भक्ति से हमें हमारे पितरों के द्वारा हमें अनंत गुना अनुदान, वरदान व आशीष प्राप्त होता है। अपने पितरों के निमित्त श्राद्ध करना हर संतान के लिए एक ऋण है जिसे उसे अनिवार्य रूप से चुकाना ही होता है और चुकाना भी चाहिए।
आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने परिवार, मित्र और जानने वालों में वीडियो को शेयर करें। हमारा प्रयास ऐसे ही ज्ञानवर्धक विषय वस्तुओं को आप तक पहुंचाना है। इसी के साथ मैं आपसे विदा चाहूंगा। स्वस्थ रहिए, सुखी रहिए और आनंद से रहिए। धन्यवाद।